Hello guys, welcome to my YouTube channel UNIPEAK. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि रेड डाटा बुक क्या होती है। रेड डाटा बुक से पहले अगर जिससे ये नहीं पता है इंडेंजर्ड स्पीशीज़ क्या होती हैं, वो मेरी प्रीवियस वीडियोस को देख सकता है। तो मैं आपको थोड़ा सा बता भी देता हूँ कि इंडेंजर्स एनिमल्स या प्लांट वो होते हैं जो क्या होते हैं, ख़त्म होने वाले होते हैं, कि आने वाले टाइम में वो ख़त्म भी हो जाएंगे, एक्सटिंक्ट हो जाएंगे पूरी तरह से अगर उनको संभाल के नहीं रखा गया। तो ज़्यादातर छोटे एनिमल्स इंडेंजर्ड स्पीशीज़ की कैटेगरी में आ जाते हैं एज़ कंपेयर टू बड़े एनिमल्स। तो रेड डाटा बुक भी इसी से रिलेटेड है। It is a book which has list of all the endangered plants और एनिमल। तो रेड डाटा बुक इस जो भी इंडेंजर्ड प्लांट और एनिमल है उसके जो नाम इस बुक में शामिल किए गए हैं। ये रहे हमारे red data book. Sorry for the trouble, ये रहा, ठीक है। The book for books for plant animals and other species are all individuals. तो जो बुक्स होती है प्लांट्स की, ऐसे नहीं कि प्लांट्स का भी अंदर डाल दिया, मतलब सारे जो डिटेल्स है उस प्लांट की जो इंडेंजर्ड स्पीशीज़ में आती हैं, ठीक है। एनिमल्स की भी इकट्ठा इकट्ठा रखती है, ऐसे नहीं होता, सबका अलग अलग होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये भी इंडेंजर्ड स्पीशीज़ में आ रहा है, ये भी इंडेंजर्ड में आ रहा है। तो I hope आपको रेड डाटा बुक के बारे में सारी जानकारी मिल गई होगी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। Thank you for watching it.